हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel S K online centre में। आज हम बात करेंगे S B I State Bank of India, जिसके अंतर्गत पीओ की वैकेंसी निकली हुई है। इसको कैसे ऑनलाइन करेंगे, कब से कब तक इसका डेट है, सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं।
Subscribe our channel and don't forget to press the bell icon.
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसका ये मेन साइट है। जैसे इसके मेन साइट पे आएंगे, यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा इम्पोर्टेंट इवेंट, उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा डेट का, ठीक है। इस डेट से ये फॉर्म को फिलअप किया जाएगा, यानी सात नौ दो हज़ार तेईस से इस फॉर्म को फिलअप किया जाएगा। सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है इस फॉर्म का, ठीक है। इसके बाद जो कि आपने जो भी फॉर्म फिलअप करेंगे उसका प्रिंट आउट आप बारह दस दो हज़ार तेईस तक निकाल सकते हैं। इसका ऑनलाइन फीस पेमेंट जो है सात नौ दो हज़ार तेईस से सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस तक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं तो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से फिल करेंगे, पासवर्ड फिल करेंगे, कैप्चर कोड को यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करके इसको जो कि लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, नए कैंडिडेट हैं, नए यूजर हैं, तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, click here for new registration, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वक्त लेगा। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा बेसिक डिटेल, सेकेंड ऑप्शन दिखाई देगा आपको photo and signature, third option दिखाई देगा आपका डिटेल्स का, फोर्थ ऑप्शन दिखाई देगा प्रीव्यू का, पांचवा ऑप्शन दिखाई देगा अपलोड का, जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करना चाहते हैं। छठवां ऑप्शन दिखाई देगा आपको यहाँ से पेमेंट का, ठीक है। यानी छः स्टेप में आपका फॉर्म फिलअप किया जाएगा। सबसे पहले हम चलते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन। बेसिक इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले फर्स्ट नेम यहाँ से फिल करेंगे, फर्स्ट नेम को कंफर्म करेंगे, मिडिल नेम अगर आपका है तो दे सकते हैं, ठीक है। इसको यहाँ से कंफर्म करेंगे मिडिल नेम को, लास्ट नेम यहाँ से देंगे, लास्ट नेम को यहाँ से कंफर्म करेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा, मोबाइल नंबर को यहाँ से कंफर्म करेंगे। कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो आप यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद जो कि अपना ईमेल आईडी यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद जो कि यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट यहाँ पर दिया हुआ है, इसको यहाँ से चूज कर लेंगे। एट the rate लगा हुआ है, केवल आपको चूज करना है जी मेल डॉट कॉम, ठीक है। आप यहाँ पर ईमेल आईडी का जो भी आपका ईमेल आईडी होगा, फ़ोन में लॉगिन होगा, वो यहाँ से दे सकते हैं। उसके बाद अपना ईमेल आईडी को पूरा यहाँ से टाइप करेंगे, कैप्चर कोड या सिक्योरिटी पिन को जो भी आपका आएगा यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। हम जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको second step photo and signature का खुल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, चूज फाइल पर क्लिक करके जहाँ भी आपने फोटो सिग्नेचर रखा हुआ है आप वहाँ से चूज करके अपलोड करेंगे। इसके बाद यहाँ से कंफर्म करेंगे कि आप ही का फोटो है, सिग्नेचर भी आप उसी पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ से जो कि कंफर्म करेंगे, ठीक है। दोनों को यहाँ से अपलोड करने के बाद कंफर्म कर लेंगे। कंफर्म करने के बाद नेक्स्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो थर्ड ऑप्शन आपका खुल जाएगा डिटेल का। डिटेल में आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, पहला बेसिक डिटेल, उसके बाद क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लैंग्वेज, ठीक है। हम चलते हैं सबसे पहले बेसिक वाले में। तो बेसिक डिटेल में सबसे पहले आपको कैटेगरी चूज करना है, एस सी है, एस टी है, ओ बी सी है, जनरल है, जनरल है या ई डब्ल्यू एस है, जो भी आपका कैटेगरी हो यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। तो मेरा ओ बी सी है तो ओ बी सी यहाँ से चूज करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे, ठीक है।
इसके बाद जो कि सब कास्ट में आप क्या लिखते हैं वो यहाँ से टाइप करेंगे आप अपना, ठीक है। जो भी जैसे ब्राह्मण का ब्राह्मण लिखते हैं, क्षत्रिय लिखते हैं, ठीक है। इसके बाद जैसे कोयरी लिखते हैं, गोंड लिखते हैं, जो भी आपका सब कास्ट हो यहाँ से टाइप कर सकते हैं। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा कि आप 40% की विकलांगता है तो यस या नो यहाँ से कर सकते हैं, अगर नहीं है तो ऐसा नो कर लेंगे। नीचे स्क्रॉल करते चले जाएंगे, ठीक है। आपको सब ये नो ही रहेगा, ठीक है। ये सब में आपका जो भी हाईलाइट है केवल आप ही, आपको उसी को टिक करना है, ठीक है। इंग्लिश में लिखा हुआ मैं आपको हिंदी में पढ़ के बता देता हूँ। क्या आप विशिष्ट विकलांगता वाले व्यक्ति हैं जो R P W B D अधिनियम 2016 की धारा टू एस की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं, लेकिन R P W B D अधिनियम 2016 की धारा दो आर की परिभाषा के अंतर्गत कवर नहीं है, यानी 40% से कम विकलांगता वाले व्यक्ति और लिखने में कठिनाई हो रही है तो यस या नो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप विकलांगता से संबंधित है तो यस या नो इसको कर लेंगे, मुझे नहीं है तो ऐसा नो कर लेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा रिलीजन का, आप किस धर्म से आते हैं, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन, हिंदू, जैन, मुस्लिम, सिख, ठीक है। अगर अदर है तो अदर चूज कर सकते हैं, मैं हिंदू हूँ तो हिंदू चूज करेंगे। क्या आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं तो यस या नो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो कि are you ex serviceman अगर है तो यस करेंगे और नो करेंगे, ठीक है। इसके बाद इन्होंने इंग्लिश में लिखा, मैं आपको हिंदी में पढ़ के बता देता हूँ। कृपया उन अवसरों की संख्या बताएं जब आपने एसबीआई में प्रोबेशनरी ऑफिसर की भर्ती के लिए परीक्षा के लिए आवेदन किया है। जो उम्मीदवार पहले ही अधिकतम स्वीकार्य अवसरों के लिए उपस्थित हो चुके हैं वे आवेदन करने के पात्र नहीं हैं। अवसरों की संख्या की जो गणना है 18/4/2010 को आयोजित परीक्षा से की जाएगी। प्रारंभिक परीक्षा में शामिल होना एक अवसर के रूप में नहीं गिना जाएगा, ठीक है। यानी जो आपका प्री का एग्जाम होता है उसके लिए आपको नहीं गिना जाएगा, जो आपकी मुख्य परीक्षा यानी मेंस का जो एग्जाम होता है उसके रूप में आपको गिना जाएगा, ठीक है। जिन वर्षों में केवल एक लिखित परीक्षा आयोजित की गई है, अर्थात कोई प्रारंभिक परीक्षा आयोजित नहीं की गई, यानी कोई प्री का एग्जाम नहीं लिया गया, इस परीक्षा में उपस्थित होना एक अवसर के रूप में गिना जाएगा, ठीक है। अगर आपने कोई जो अटेंड किया इस एग्जाम को तो इसका उसकी संख्या दे सकते हैं, अगर नहीं किया तो यहाँ पर जीरो टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यानी आपने कोई अटेंड नहीं किया है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे हम। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा क्या आपके पास ऋण या क्रेडिट कार्ड की बकाया राशि के पूर्ण भुगतान में चूक का रिकॉर्ड है और या जिसके नाम पर सी आई बी I L या अन्य बाहरी एजेंसियों की प्रतिकूल रिपोर्ट उपलब्ध है। अगर ऐसा कुछ है तो इसको यस या नो ऐसा कर सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो क्या आपके पास चरित्र और पूर्व नैतिक अधमता के संबंध में प्रतिकूल रिपोर्ट है? अगर है तो यस कर सकते हैं, वरना नो कर सकते हैं। क्या आप लिपिकीय संवर्ग में भारतीय स्टेट बैंक में कर्मचारी हैं? अगर है तो यस कर सकते हैं, नो कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो क्या आप अधिकारी संवर्ग में भारतीय स्टेट बैंक में कर्मचारी हैं, अगर है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे, ठीक है। क्या आप भारतीय स्टेट बैंक के पूर्व कर्मचारी हैं और आपके लिपिक संवर्ग में रहते हुए बैंक के इस्तीफा दिया है, अगर दिया है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। क्या आप भारतीय स्टेट बैंक के पूर्व कर्मचारी हैं और आपने अधिकारी संवर्ग में रहते हुए बैंक से इस्तीफा दिया है, यस या नो ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको इसको अच्छे से पढ़ के अपने अनुसार इसको दे सकते हैं। जो भी इन्होंने इंग्लिश में लिखा था मैं आपको जो कि हिंदी में पढ़ के बता दिया हूँ, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो आपको ऐसा अपना पैन कार्ड देना पड़ेगा। मैंडेटरी नहीं है, अगर देना चाहते तो दे सकते हैं वरना इसको छोड़ सकते हैं। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे हम, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आगे बढ़ते चले जाएंगे इसी प्रकार examination centre for prelims examination के लिए, ठीक है। प्रीलिम्स एग्जाम के लिए आपको जो कि सेलेक्ट करना पड़ेगा, आपको जो स्टेट किस स्टेट से इस फॉर्म को फिलअप करें, उत्तर प्रदेश, ठीक है। इसके बाद स्टेट कोड आपके सामने आ जाएगा। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आप कहाँ देना चाहते हैं, आपका जो भी शहर से नज़दीक हो यहाँ से दे सकते हैं। मैं बनारस दे देता हूँ यहाँ से, ठीक है। अगर बनारस दिया है तो दे सकते हैं। इसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर आप मेंस एग्जाम के लिए आप कहाँ सेंटर चूज करेंगे, मैं उत्तर प्रदेश चूज कर लेता हूँ, ठीक है। उत्तर प्रदेश में आप कहाँ देना चाहते हैं, बहुत सारा शहर का नाम यहाँ पर दिया हुआ है, मैं लखनऊ यहाँ से चूज कर लेता हूँ, या बनारस भी चूज कर सकते हैं, मैं बनारस ही दे दूंगा, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो आपको ऐसे आईडी प्रूफ आपको एक देनी पड़ेगी, इसको यहाँ से चेकआउट करेंगे। चेकआउट करने के बाद आईडी प्रूफ में आप क्या देना चाहते हैं, passport, Aadhaar, PAN card, driving licence, voter ID, bank का पासबुक, यानी जो भी आप आईडी देना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। मैं आधार कार्ड देना चाहता हूँ, इसको चूज करेंगे। इसके बाद आईडी प्रूफ नंबर यानी आधार नंबर आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद पर्सनल डिटेल में आपको डेट ऑफ बर्थ अपना फिल करना पड़ेगा, मंथ यहाँ से दे देंगे, ईयर यहाँ से दे देंगे, ठीक है। इसके बाद जेंडर चूज करेंगे, मेल है, फीमेल या अदर, जो भी आपका जेंडर यहाँ से चूज कर सकते हैं। क्या आप जुड़वा भाई या बहन तो नहीं, अगर है तो यस करेंगे और नो करेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़े तो मैरिटल स्टेटस, अनमैरिड है, मैरिड है या विधवा, जो भी आपका है यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फादर का नाम, फादर का फर्स्ट नेम, फादर का मिडिल नेम, फादर का लास्ट नेम। आगे बढ़ेंगे तो मदर का फर्स्ट नेम, मदर का मिडिल नेम, मदर का लास्ट नेम यहाँ से देंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको ऐसे जो ऑप्शन दिखाई देगा एड्रेस ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग, आपको यहाँ से अपना एड्रेस फिल करना पड़ेगा, जो भी आपका एड्रेस हो, विलेज, पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद जो कि स्टेट चूज करेंगे, किस स्टेट से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश। इसका पिन कोड देंगे उस एरिया का। अगर आपका कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो इसको चेकआउट कर सकते हैं, वरना अलग अलग एड्रेस पे फिल करेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद ऑप्शन देखिए रहेगा choose the address of GST invoice, आपका कहा जाएगा कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस अगर परमानेंट एड्रेस, जो भी आप एड्रेस देना चाहते हैं चूज कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी और जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपको अपना यहाँ से पेमेंट दिखाई देगा। इसके बाद जाओगे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो चलिए इन सबको फिल कर लेते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो ऑप्शन में आपको खुल जाएगा क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लैंग्वेज का, ठीक है। तो सबसे पहले ऑप्शन दिखाई देगा ग्रेजुएशन का। तो ग्रेजुएशन में आप क्या है, पास है या अपेयरिंग है, तो पास है तो पास चूज करिएगा, अपेयरिंग है तो अपेयरिंग चूज करिएगा, ठीक है। मैं पास हो तो पास चूज कर लेंगे।
इसका डिग्री आपका क्या है, आर्ट है, साइंस है, कॉमर्स, एग्रीकल्चर, इंजीनियरिंग, जो भी आपका कोर्स रहा है यहाँ से चूज कर सकते हैं। मैं मेरा आर्ट्स है तो आर्ट्स चूज करेंगे। इसके बाद जो कि कॉलेज का नाम यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद जो कि प्लेस ऑफ इंस्टीट्यूट या कॉलेज का जो कि जहाँ पे जिस जगह पे आपका जो कॉलेज है उसका नाम यहाँ से फिल करेंगे। डेट ऑफ पासिंग यहाँ से चूज करेंगे, कितना परसेंट हुआ यहाँ से दे देंगे। क्लास है जो ग्रेड आपका क्या फर्स्ट क्लास, सेकेंड क्लास या जो कि पास केवल है, मेरे तो मेरा सेकेंड है तो सेकेंड चूज कर लेंगे, ठीक है। आप इसको अच्छे से फिल करिएगा। इंटीग्रेटेड डुअल डिग्री अगर आपके पास है तो इसको चूज कर सकते हैं, पास है या पेयरिंग, पास है तो पास चूज करिएगा, ठीक है। उसमें अगर आपके पास क्या आर्ट, साइंस, कॉमर्स जो भी आपका रहा है यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार इसको जो name of institute, place of institute, किस डेट को पास किया वो यहाँ से दे देंगे, परसेंटेज क्या रहा है वो यहाँ से दे देंगे, क्लास या ग्रेड क्या रहा है वो यहाँ से दे देंगे, ठीक है। इसके बाद जो पोस्ट ग्रेजुएशन का डिटेल अगर आपके पास है तो वो भी यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो कि नेम ऑफ इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ से फिल करेंगे, प्लेस ऑफ इंस्टीट्यूट यहाँ से दे देंगे, किस डेट को पास किया वो यहाँ से दे देंगे, मार्क्स या परसेंटेज आपको यहाँ से फिल करना पड़ेगा। इसका वजह क्लास या ग्रेड यहाँ से दे देंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो वो यहाँ से फिल करेंगे। इसका अदर कोई क्वालिफिकेशन है तो वो यहाँ से दे देंगे, ठीक है। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा, क्या है आप परीक्षा पूर्व परीक्षा लेने के इच्छुक हैं, S T, S C, O B C या जो कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए, अगर है तो यस करेंगे और नो करेंगे। मैं यहाँ से नो कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको कौन कौन सी लैंग्वेज आती है, जैसे इंग्लिश, हिंदी, ठीक है। मुझे हिंदी आती है तो हिंदी ऐसे टाइप करेंगे। इसके बाद आपको हिंदी बोलना आता है, पढ़ना आता है, लिखना भी आता है, यानी तीनों आपको आता है तो तीनों को टिक करेंगे। आपको जो कि इंग्लिश में क्या आता है, ठीक है, अगर इंग्लिश में आपको जो कि केवल लिखना आता है या पढ़ना आता है तो कोई भी आपको इच्छा, आप अपने इच्छा के अनुसार इसको टिक कर सकते हैं। इसके बाद सेव में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम जैसा ही आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से अपना प्रीव्यू चेक करने का ऑप्शन खुल जाएगा। आप इसको अच्छे से मिला लेंगे, जो भी मैंने डिटेल फिल किया है सही है या गलत है, ठीक है, आप इसको अच्छे से मिला लेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ से अपना सिग्नेचर दिखाई देगा। इसके बाद डिक्लेरेशन में आप इसको चेक करेंगे, इसको चेकआउट करेंगे। इसके बाद इस वाले सेक्शन को चेकआउट आपको नहीं करना, ठीक है, वरना आप जो कि कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा ही नहीं, ठीक है, एरर दिखाएगा, ठीक है। तो आप इसको जो कि चेकआउट नहीं करना, केवल आप इन दोनों को चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप जो कि फाइनल इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। उसके बाद जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से अपना बाएं हाथ का अंगूठा का जो इंप्रेशन है आपको यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद जो हेड रिटर्न डिक्लेरेशन आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद कैप्चर कोड को फिल करेंगे, इसके बाद सेव एंड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए इन दोनों को अपलोड कर लेते हैं हम। आपको डिक्लेरेशन कहाँ से लिखना है मैं ये बता दूं। जैसे ही आप notification को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको चौदह नंबर पेज पे चले आना है। यहाँ पर लिखा है guidelines for the scanning and upload of photograph signature left hand impression and hand written, ठीक है। इसका थोड़ा सा नीचे आएंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा ए नंबर पे आपको ये वाला ठीक है। इसी को आप जो कि अपने हाथों से लिखेंगे अपने एक पेज पे। इसके बाद इसको स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद आप इसको अपलोड करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आई आई के बाद जो अपना नाम लिखेंगे, नेम ऑफ द candidate यहाँ पर लिखा हुआ है, नेम ऑफ द candidate यानी कैपिटल लेटर में आपको यहाँ से अपना नाम लिखना है। इसके बाद जो कि आप इस वाले गैप में आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ से लिखना है। इसके बाद जो कि इसको नोट लिख करके आपको यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कैसे अपलोड करते हैं। इसको यहाँ से मैं कट कर लेता हूँ। कट करने के बाद चले जाएंगे चूज फाइल में, जहाँ से भी आपने रखा होगा। इसके बाद मैंने यहाँ पर रखा हुआ है, इसे यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। एक दो सेकंड में ये अपलोड हो जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने अपलोड कर लिया, यहाँ से ओके करेंगे। ओके करने के बाद आप इन दोनों को चेकआउट कर सकते हैं, यानी जो भी आपने अपलोड किया डॉक्यूमेंट वो सही है। इसका कैप्चर कोड को यहाँ से फिल करेंगे। कैप्चर कोड को फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से ओके करें, ओके करेंगे। हम जैसे ही ओके करेंगे आपको ऐसा पेमेंट का ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर कैप्चर कोड को फिल करेंगे तो बस सबमिट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से ओके करेंगे। हम जैसे ही ओके करेंगे आपको यहाँ से पेमेंट का ऑप्शन खुल जाएगा। आप जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट कर सकते हैं। एक दो सेकंड का समय लेता है ये। आपके सामने मल्टीपल ऑप्शन खुल गया है, credit card, debit card, other debit card, internet banking, wallet या क्यूआर कोड या यूपीआई। इस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हो पेमेंट कर सकते हैं। क्यूआर कोड पर सेलेक्ट करेंगे, भीम यूपीआई आपका रहेगा, मेक ए पेमेंट पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड विथ पेमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ से अपना यूपीआई आईडी डाल सकते हैं, उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, वरना क्लिक है इस टू स्क्रीन पर क्लिक करके आप इसको मोबाइल से स्कैन करेंगे, आप उसके बाद पेमेंट कर लेंगे। चलिए इसको पेमेंट कर लेते हैं। पेमेंट करने के तुरंत बाद ही आप वहाँ से प्रिंट आउट कर सकते हैं। अगर आपने प्रिंट आउट नहीं निकाला है तो कोई दिक्कत नहीं, फिर से आप आएंगे इसके मेन साइट पे, यहाँ पर अपना registration number, password, captcha code fill करके सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद इसको फाइनल प्रिंट आउट आप यहाँ से निकाल लेंगे, ठीक है। आपने देखा किस तरह से हमने एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए पीओ के लिए जिसका Online Form निकला हुआ था, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। इसका फॉर्म कैसे फिल करेंगे, कैसे डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। तो आशा ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।